नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। और हम लोग बात कर रहे हैं बैंक, यानी कि आज RBI और Monetrary Policy के ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। तो हम लोग देखेंगे कि RBI reserve bank of India इसके गठन के बारे में बात कर लेंगे और जो मौद्रिक नीति ये जारी करता है इसके बारे में भी बात कर लेंगे। एक बात ध्यान रखिएगा कि RBI मौद्रिक नीति जारी करती है और ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है और यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन कई बारी आए हैं। तो हम आज RBI और उसके मौद्रिक नीति के बारे में पढ़ने की बात करेंगे। इससे पहले बारे क्लासेस में हम लोगों ने इन्फ्लेशन वगैरह के बारे में बात किया किया था। तो जैसे कि आप देखेंगे कि जैसे ही RBI हम पढ़ाएंगे और repo rate, reverse repo rate वगैरह की बात करेंगे तो इन्फ्लेशन में जो हमने रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट को लेकर के बताया था किस तरीके से उनकी इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट से इन्फ्लेशन पे फ़र्क पड़ता है, वो सारी बातें आज फिर से एक बार कोरिलेट करके आपके सामने में रखेंगे, ताकि जो भी मन में डाउट्स वगैरह रहे, जो भी मन में कुछ समस्या हो, वो आपको यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा, वो आपके यहाँ पे सॉल्व होते हुए नज़र आएंगे। ठीक है ना। चलिए तो हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे ध्यान रखिएगा बैंक और RBI के बारे में। सबसे पहले बैंकों के कुछ जो पूरा का पूरा एक आ, आ, क्या बोलते हैं क्रोनोलॉजी है, उसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं, जो कि कभी-कभी एग्जाम के क्वेश्चन आपके बन जाते हैं, तो हम उसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं भारत में बैंकों के बारे में। सबसे पहले भारत में बैंकों की बात करें, भारत में जो बैंक की बात करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं 1770 में कोलकाता में बैंक ऑफ हिंदुस्तान की स्थापना होती है। 1770 में कोलकाता में क्या होता है, बैंक ऑफ हिंदुस्तान की स्थापना 1770 में होती है। उसके बाद हम क्या देखते हैं कि तीन प्रेसिडेंसी बैंक बनते हैं, तीन प्रेसिडेंसी बैंक जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। 1806 में बैंक बंग, बैंक ऑफ बंगाल बनते हैं, 1840 में बैंक ऑफ बॉम्बे बनता है, 1843 में बैंक ऑफ मद्रास बनता है। तीन प्रेसिडेंसी बैंक की स्थापना होती है, ध्यान रखिएगा, तीन प्रेसिडेंसी। या इसको देखिए, जब आप इतिहास पढ़ेंगे ना तो वहाँ पे प्रेसिडेंसी की बात की जाती है, तो उस समय तीन बड़े प्रेसिडेंसी थे, एक थे बंगाल, एक थे मुंबई और एक था चेन्नई यानी कि आज का मद्रास। और इसी के नाम पे प्रेसिडेंसी बैंक की स्थापना किया गया था, जो कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, आगे चल करके क्या हुआ कि इस तीनों प्रेसिडेंसी बैंक को एक कर दिया गया, तीनों प्रेसिडेंसी को क्या कर दिया गया, एक कर दिया गया, और इसका नाम रखा गया इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। क्या नाम रखा गया, Imperial Bank of India. Imperial Bank of India 1921 में इस तीनों को कहा गया एक साथ। और फिर उसके बाद इस इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को 1951 में, 1951 में क्या कहा गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। 1860 में इंडियन बैंक एक्ट बनता है, इंडियन बैंक एक्ट बनता है और इसके द्वारा बैंकों की स्थापना किया जाता है इस एक्ट के हिसाब से। और सबसे पहला बैंक होता है 1865 में स्थापित स्थापित इलाहाबाद बैंक। इलाहाबाद बैंक होता है सबसे पहला बैंक।
अठारह सौ इक्यासी में अवध कमर्शियल बैंक बनता है और पूर्ण रूप से भारतीय बैंक के रूप में सबसे पहले अठारह सौ चौरानवे में पंजाब नेशनल बैंक बनता है। तो सबसे पहले बैंक के रूप में अगर बात करेगा तो अठारह सौ पैंसठ की बात यहाँ पे हो जाएगी, 1865 में इलाहाबाद बैंक, और इससे पहले हम लोग सत्रह सौ सत्तर में बैंक ऑफ हिंदुस्तान की बात करते हैं। तो ये थोड़ा सा क्रोनोलॉजी था बैंक का जो कि हमने आपको बताने की कोशिश की। 1770 क्या आप करेंगे? बैंक ऑफ हिंदुस्तान। उसके बाद तीन प्रेसिडेंसी बैंक, और प्रेसिडेंसी कहाँ? बंगाल, मद्रास और बम्बे, तीन प्रेसिडेंसी बैंक की स्थापना किया गया। 1921 में तीनों प्रेसिडेंसी बैंक को मिलाकर के इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बनाया गया। तीनों को मिला दिया और इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बना दिया, एक कर दिया। और आगे चल करके इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को क्या कहा गया? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 1951 में एसबीआई कहा गया। ठीक है ना। चलिए उसके बाद हम कुछ अलग तरीके से देखते हैं तो 1860 में बैंक एक्ट भी आया, इलाहाबाद बैंक 1865 में बना, अवध, अवध कमर्शियल बैंक 1881 में बना और पंजाब नेशनल बैंक अठारह सौ चौरानवे में, जो पूर्ण रूप से भारतीय पैसे से बना हुआ पंजाब नेशनल बैंक था। ठीक है, चलिए ये थोड़ा सा बैंकों के डेवलपमेंट के बारे में हमने आपके साथ शेयर किया है। कभी क्वेश्चन एग्जाम में बन जाए तो उसको आप सॉल्व कर लीजिएगा। एक बात और ध्यान रखिएगा, जो बैंक है, जो बैंक है और उसके जो टैग लाइन है, टैग लाइन ये जरूर आप एक बार ध्यान में रखिएगा। अब कितना आप रख सकते हैं ध्यान ये आपके ऊपर में है। ये बैंकिंग के लिए तो जरूरी है ही, एसएससी में भी यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, रेलवे में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, ठीक है, रेलवे में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो वनडे एग्जामिनेशन में बैंक और उसके टैगलाइन से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बैंक और टैगलाइन आपको एक बार ध्यान में रखना होगा। जरूरत पड़ेगा तो हम बैंक और टैगलाइन का पूरा का पूरा एक वीडियो हम बना देंगे, या फिर आपको हम पीडीएफ मुहैया करा देंगे बैंक ऑफ टैगलाइन का, बैंक और उसके टैगलाइन का। लेकिन अगर आपके पास है बैंक और टैगलाइन का पूरा का पूरा, और मिल भी जाएगा आपको, है ना, बहुत सारे किताबों में मिल जाते हैं, तो उसको आप एक बार ध्यान में रख लेंगे, जरूर ध्यान में रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। जब आगे बढ़ते हैं तो हमें अब समझ में आता है, और अब हम बात करते हैं RBI का, यानी कि reserve bank of India, reserve bank of India. और ये भारत का सेंट्रल बैंक है। भारत का कौन सा बैंक है बेटा? सेंट्रल बैंक है, सेंट्रल बैंक है भारत का। क्या है? Central bank. और चूंकि भारत का सेंट्रल बैंक है तो सारे बैंकों का ये बैंक है, तो एपेक्स बॉडी है, ये सबसे ऊपरी इकाई है बैंकों का, और रेगुलेटरी बॉडी है। ये क्या है? विनियामक संस्था है, नियम कानून बनाती है बैंकों के लिए। तो एक बात याद रखिएगा, जो बैंकों का विनियामक जो इकाई है या रेगुलेटरी जो बॉडी है वो कौन है? वो है RBI, reserve bank of India. ठीक है ना। चलिए, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के एस्टेब्लिशमेंट और उसके बारे में छोटी-छोटी बातें हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। उसके बाद हम Monetrary Policy की तरफ आगे बढ़ जाएंगे। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में बात समझ लीजिएगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो एस्टेब्लिश्ड हुआ है and on the recommendation of Young Hilton committee. Young Hilton committee के रिकमेंडेशन पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के एस्टेब्लिशमेंट की बात की गई है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है, यंग हिल्टन कमेटी को लेकर के एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा है, ये बात ध्यान रखिएगा। अब अगला पॉइंट ये है कि इसकी स्थापना कब हुई और किस एक्ट के द्वारा हुई। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना 1935 में होती है reserve bank of India act 1934 के द्वारा। मैं फिर से बताऊं, रिजर्व बैंक की स्थापना 1935 में होती है reserve bank of India act 1934 के द्वारा। यहाँ पे देखा हो ना कि first April 1935 as per the RBI act 1934, ठीक है ना। ये रिजर्व बैंक की स्थापना की बात यहाँ पे हो गई 1934 के एक्ट के द्वारा। 1935 में यंग हिल्टन कमेटी ने इसको क्या किया था, रिकमेंड किया था। ठीक है, चलिए आगे। 1948 तक, लगभग 1948 तक ये बैंक के, पाकिस्तान के भी केंद्रीय बैंक के रूप में काम किया है। 1948 तक पाकिस्तान के भी केंद्रीय बैंक के रूप में इसने काम किया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान आप नहीं होंगे। ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि इसके नेशनलाइजेशन कब किया गया, किसका nationalisation, reserve bank of India का नेशनलाइजेशन कब किया गया। तो आप देखेंगे कि it has been nationalised on first January 1949, यानी कि पहले जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका क्या किया गया, राष्ट्रीयकरण किया गया, इसको नेशनलाइज किया गया। ये बात भी आप यहाँ पे ध्यान में रखेंगे, नेशनलाइज्ड यानी कि राष्ट्रीयकरण किया गया कब, फर्स्ट जनवरी 1949 को, ठीक है ना। चलिए इसकी फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो ये 1 जुलाई से लेकर 30 जुलाई इसकी फाइनेंशियल ईयर है। और नॉर्मली जो बजट की फाइनेंशियल ईयर या भारत के फाइनेंशियल ईयर की बात करते हैं हम, तो वो कब से शुरू होता है, तो वो एक अप्रैल से, एक अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च शुरू होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च तक चलता है, 1 अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च। लेकिन जब हम बात करते हैं RBI के फाइनेंशियल ईयर का, तो बेटा वो एक, एक, वन जुलाई से, वन जुलाई से थर्टी जून तक की इसका फाइनेंशियल ईयर है, याद रखिएगा। और ये क्वेश्चन एग्जाम पूछेगा और आपसे कंफ्यूज करेगा। क्यों कंफ्यूज करेगा वो मैं बताता हूं। कंफ्यूज इसलिए क्योंकि नॉर्मली जो लोगों को याद है फाइनेंशियल ईयर को लेकर के वो यही याद है, 1 अप्रैल से 31 मार्च। नॉर्मली लोगों को 1 अप्रैल से 31 मार्च ही फाइनेंशियल ईयर को याद है, लेकिन वो RBI का फाइनेंशियल ईयर 1 जुलाई से 30 जून तक होता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा है और एक कंफ्यूजन बनाने के लिए एक अच्छा क्वेश्चन है जहां पे आपसे गलती करवा सकता है। तो अगर आप थोड़ा सा भी अवेयर है तो आप गलती नहीं करेंगे। ऐसे समझ लीजिए कि अरे सबका फाइनेंशियल ईयर तो 1 अप्रैल इकतीस मार्च है, लेकिन RBI का फाइनेंशियल ईयर भैया 1 जुलाई से RBI का फाइनेंशियल ईयर। तो इस तरीके से आप याद करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला पॉइंट यहाँ पर RBI के सिग्नेचर का पैसो नोट के ऊपर, तो हम इसके ऊपर में कुछ बात कर लेते हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। बात करना यहाँ पर क्या है वो भी बात मैं आपको ठीक है, RBI के पैसे के ऊपर जो सिग्नेचर की बात है वो भी बात मैं आपको बता दूं, और यहाँ पे सामने बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई है, वो सारी चीज़ों को हम आपको एक्सप्लेन भी करने की कोशिश करेंगे। देखिए, जितने भी RBI के नोट हैं, जितने भी RBI के नोट हैं, सब पे गवर्नर का साइन होता है। किसका साइन होता है? गवर्नर का। ठीक है, गवर्नर साहब का साइन होता है RBI के सारे नोट पे, सिवाय एक के सिक्के का। तो जो एक का सिक्का होता है, और ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है ना, जो एक का सिक्का होता है ये फाइनेंस सेक्रेटरी का इस पे साइन होता है, राजस्व सचिव का, फाइनेंस सेक्रेटरी का, सेक्रेटरी का साइन होता है, राजस्व सचिव का इस पे साइन होता है, ध्यान रखिएगा। और इसी एक रुपया के मानक पे, यानी कि इसी एक रुपया के आधार पे आगे सारे पैसे को निर्गत किया जाता है। तो एक रुपया पे साइन फाइनेंस सेक्रेटरी का होगा, जो कि इनिशियल स्टेज है हमारे पैसे का, और उसके बाद जितने भी पैसे आएंगे, चाहे दो रुपया का नोट, हालांकि दो रुपया का नोट तो नहीं आ रहा है, पाँच रुपया का नोट पहले आता था, अभी नहीं दिख रहा है, दस रुपया का नोट दिख रहा है, बीस रुपया का नोट दिख रहा है, पचास रुपया का नोट दिख रहा है, सौ, दो सौ, पाँच सौ, हजार, नोटों का यही कहानी है। तो इन नोटों पर जो सिग्नेचर है वो सब किस, क्यों, कौन करेगा? गवर्नर करेगा। इन नोटों पे सिग्नेचर कौन करेगा? गवर्नर। याद रखिएगा इस बात को करें। लेकिन एक रुपया के सिक्का की जब बात आएगी तो फाइनेंस सेक्रेटरी करेंगे, ये बात हमने आपको यहाँ पे बता दिया है। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। चलो ठीक है, RBI का प्रधान कार्यालय कहाँ है? तो RBI का प्रधान कार्यालय मुंबई में है। और जितने भी शहर है, बड़े शहर, कैपिटल सिटी खास करके, वहां पे RBI का एक सब शाखा है, जो कि लगभग लगभग कैपिटल में सब शाखा RBI का मौजूद आपको मिलेगा, ठीक है ना। चलिए, RBI के लोगो क्या है? इसके लोगो में आप देखिएगा एक पाम ट्री है और टाइगर है, पाम ट्री है और टाइगर है। लोगो शायद आपसे क्वेश्चन पूछ ले, नहीं पूछे तो कोई बात नहीं। अब RBI के दूसरे चीजों के बारे में बात करते हैं तो इसके पहले गवर्नर थे सर ओसबॉर्न स्मिथ। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया है कि RBI के पहले गवर्नर कौन थे? Sir Osborne Smith. आजादी के बाद, भारत के आजादी के बाद RBI के पहले गवर्नर कौन है? सीडी देशमुख। और वर्तमान में RBI के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। और ये कितने नंबर के गवर्नर है? 25वें नंबर के गवर्नर है। मैं फिर से बताऊं कि RBI जब बना था 1935 में, 1934 के एक्ट के द्वारा, उस समय गवर्नर था सर ओसबॉर्न स्मिथ। और भारत जब आज़ाद हुआ तो RBI के गवर्नर बनाए गए सीडी देशमुख। तो भारत की आज़ादी के बाद पहला गवर्नर सीडी देशमुख है और वर्तमान में शक्तिकांत दास है आपका गवर्नर, जो कि 25वें नंबर का गवर्नर है RBI के। ये बात भी आप याद में रखिएगा। चलिए ठीक है, अब RBI के बारे में आगे बात करते हैं, कुछ नोटों के निर्गमन की बात करेंगे और कुछ उनके काम के बारे में बात करेंगे। देखिए, RBI के काम क्या है, क्या ये कार्य करती है? तो कागजी मुद्रा जारी करती है। कागजी मुद्रा को जारी करना RBI का काम है। अब कागजी मुद्रा जो जारी करती है तो क्या अपना मन से छापते चला जाए? नहीं, इसके लिए नियम बना हुआ है। नियम क्या बना हुआ है, ये बात को आप ध्यान से समझिएगा बड़े अच्छे तरीके से।
दरअसल एक मिनिमम रिजर्व सिस्टम करके नियम बनाया गया है। मिनिमम रिजर्व सिस्टम करके क्या बनाया गया है, एक नियम बनाया गया है। और उस नियम के तहत क्या है कि RBI के पास 200 करोड़ की संपत्ति होनी चाहिए। ये सारी बातें मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। RBI के पास 200 करोड़ की संपत्ति होनी चाहिए रिजर्व में, तभी वो नोटों को निकालने का एक एक क्षमता रखता है या नोटों को निकालने के लिए वो लायबल है या योग्य है। अगर 200 करोड़ रुपया से कम की संपत्ति है तो फिर वो लायबल नहीं है। फिर ये 200 करोड़ रुपया का, जो कि मैंने यहाँ पे अगर 200 करोड़ लिखा तो इसको दो भागों में बांटा गया है। एक भाग है 85 करोड़ का, 85, और एक है 115 करोड़ का। तो 85 करोड़ का क्या होना चाहिए, मैंने यहाँ पे लिखा है हर चीज को, ठीक है। सोने के रूप में न्यूनतम 115 करोड़ रुपए और विदेशी मुद्रा 85 करोड़ रुपए, ठीक है। तो सोने के रूप में यानी कि गोल्ड के रूप में 115 करोड़ रुपया चाहिए, 115 करोड़ का गोल्ड, और फॉरेन एक्सचेंज एफएक्स जिसको बोलते हैं, फॉरेन एक्सचेंज के रूप में 85 करोड़ रुपया का संपत्ति चाहिए RBI के पास। और आप जानते हैं कि इससे ज़्यादा संपत्ति हमारे RBI के पास है, ये बात भी आपको पता है। और RBI इस तरह की संपत्ति को कभी-कभी मार्केट में लाती है, और जब RBI से गवर्नमेंट के द्वारा, गवर्नमेंट के अनुशंसा पे जब RBI मार्केट में लाती है संपत्ति तो इन्फ्लेशन बढ़ जाता है, क्योंकि आपको पता है कि जब जब पैसे बाजार में किसी भी प्रकार से इनफ्लो होगा तो इन्फ्लेशन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। और जब जब पैसे बाजार से निकलेगा तब इन्फ्लेशन क्या हो जाएगा, गिर जाएगा, यानी कि घट जाएगा। इस बात को आप अच्छे तरीके से अपने खोपड़िया में अटा लीजिए, खोपड़िया में रख लीजिए। तो ध्यान रखिएगा कि कागजी मुद्रा RBI तभी जारी करेगी जब उसके पास 200 करोड़ रुपया की संपत्ति हो। और जब 200 करोड़ रुपया की संपत्ति होता है तो उसको दो भागों में बांटते हैं। 85 करोड़ रुपया का उनके पास क्या होना चाहिए, फॉरेन रिजर्व होना चाहिए, और 115 करोड़ रुपया का उनके पास क्या होना चाहिए, गोल्ड होना चाहिए। गोल्ड होने का मतलब है कि उनके पास सोना या सोना होना चाहिए, यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पता नहीं कितने बार बना है, और इसलिए मुझे ये बताना बड़ा जरूरी है कि कितने रुपया के गोल्ड जो है ना रिजर्व के रूप में RBI को रखना जरूरी है। RBI रखेगी तो 115 रुपया का गोल्ड याद रखिएगा। उसके बाद क्या है RBI का काम, सरकार के बैंकर का काम करती है। सरकार के बैंकर का मतलब है प्रतिभूतियों को बाजार में बेचना, बाजार से प्रतिभूति मतलब सिक्योरिटी मतलब बॉन्ड पेपर, बाजार में बेचना, बाजार से खरीदना, ये भी RBI का काम है, ठीक है। उसके बाद आप देखिएगा बैंकों का बैंक यानी कि बैंक का रेगुलेटरी बॉडी है, बैंक को बिल्कुल रेगुलेट करता है, उसके लिए नियमन बनाता है, नियम बनाता है कैसे रेगुलेट होगा, कैसे बैंक चलेगा, क्या तरीका होना चाहिए, ये सारा काम RBI करती है। बैंकों को उधार देना, बैंकों से पैसा लेना, ये सारा काम RBI करती है, यानी कि बैंकों का बैंक है। RBI का अगला पॉइंट है कि क्रेडिट कंट्रोल, मौद्रिक नीति बनाती है जिसको Monetrary Policy बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Monetrary Policy. और ये Monetrary Policy का सबसे प्राइम ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव अगर हम इस Monetrary Policy की करें तो ऑब्जेक्टिव हम देखते हैं कि to control to control कंट्रोल द क्रेडिट, ठीक है, क्रेडिट को कंट्रोल करता है ये Monetrary Policy के द्वारा। अब कैसे कंट्रोल करता है क्रेडिट को, वो हम Monetrary Policy में आपको देख लेंगे। तो RBI के काम को आप देख रहे हैं कि किस किस प्रकार के काम है, पैसे को जारी करना है ना, सरकार के बैंकर के रूप में काम करना, बैंकर्स के बैंकर के रूप में काम करना, क्रेडिट कंट्रोल करना, Monetrary Policy के द्वारा इंस्ट्रूमेंट को का जो रेट है उसको तय करना, ये सारे RBI के काम है, ये सारे RBI का वर्क है। इस बात को भी आप समझिएगा, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो आप गलती करके नहीं आएंगे। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बारी आया है और खास करके 115 करोड़ वाला क्वेश्चन तो कई बारी आया है एग्जाम में, तो इसको आप बिल्कुल गलत नहीं करेंगे, पक्का ना। आगे बढ़े, ठीक है, तुम लोग गलती मत करोगे बच्चा, ठीक है, गलती करोगे तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। चलिए Monetrary Policy के बारे में बात करते हैं, यानी कि मौद्रिक नीति के बारे में बात करते हैं। Monetrary Policy, मौद्रिक नीति, मौद्रिक नीति देखिए, मौद्रिक नीति में क्या है कि पहले कुछ समय पहले तक मौद्रिक नीति में सिर्फ RBI के गवर्नर और उसके डिप्टी जो गवर्नर होते थे वही मौद्रिक नीति को जारी करती थी। लेकिन कुछ दिन पहले से मौद्रिक नीति का एक पूरा का पूरा कमेटी बनाया गया है जिसको Monetrary Policy Committee कहा जाता है, छोटे अक्षर में इसको एमपीसी कहा जाता है। तो शायद मैंने एमपीसी नहीं लिखा तो मैं लिख देता हूं, इसको छोटे अक्षर में एमपीसी कहा जाता है, Monetrary Policy Committee. और ये Monetrary Policy Committee में यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि RBI के गवर्नर, डिप्टी गवर्नर तो होते ही होते हैं, साथ साथ गवर्नमेंट के भी, गवर्नमेंट के तरफ से अपॉइंट तीन जो है ना इकोनॉमिक्स या आ, आ, क्या बोलते हैं उसको, बेहतर नॉलेज जिसके पास इकोनॉमी का है वो वहाँ पे रहते हैं, जो अपने सब फील्ड के एक्सपर्ट हैं। तो तीन गवर्नमेंट के तरफ से एक्सपर्ट जाते हैं और तीन जो है ना कहाँ से आते हैं, RBI से आते हैं। तो इस तरीके से Monetrary Policy Committee में कितने मेंबर हो गए, छः, तीन और तीन। मेंबर कितना होगा टोटल, मैं यहाँ पे दूसरे कलर से मेंबर करता हूँ, मेंबर हो गए छः। तो तीन कहाँ से आएंगे, तीन आएंगे गवर्नमेंट के तरफ से, गवर्नमेंट के तरफ से। और तीन, अगला तीन कहाँ से आएंगे, तो अगला तीन आएगा RBI के तरफ से। अब देखना यह है कि Monetrary Policy Committee जो बनती है वो दूसरी, मतलब कि हर दूसरा महीना Monetrary Policy Committee बनती है, यानी कि MPC conduct bi monthly review, हर दूसरा महीना Monetrary Policy Committee क्या होती है, उसकी बैठक होती है। और वो क्या करती है, Monetrary Policy के जितने भी इंस्ट्रूमेंट है, चाहे वो रेपो रेट है, रिवर्स रेपो रेट है, एसएलआर है, सीआरआर है, एमएसएफ है, ओ एम ओ है, या फिर जो भी एमएसएस है, इन सब के ऊपर में अपना रेट जारी करती है और इन सब के ऊपर में पॉइंट्स पे बात करती है। बात समझ में अच्छे से रखिएगा। तो Monetrary Policy का काम क्या है, अपने इंस्ट्रूमेंट के ऊपर में चर्चा करना, और उनका इंस्ट्रूमेंट क्या है वो बात मैंने आपको बताया, आगे उसी को देखना है। पक्का आगे बढ़े, चलो ठीक है। तो Monetrary Policy में जो तीन मेंबर गवर्नमेंट के हैं वो यहाँ पे देखिएगा कौन कौन से मेंबर हैं। यहाँ पे तीन नाम मैंने लिखा है, शशांक वीरे, यहाँ पे लिखो शशांक वीरे है, आशिमा गोयल है और प्रोफेसर जयंत आर वर्मा है। ध्यान रखिएगा, शशांक वीरे, आशिमा गोयल और जयंत वर्मा, ठीक है। और जो तीन मेंबर RBI की तरफ से हैं, जिसमें से एक तो शक्तिकांत दास होंगे क्योंकि ये गवर्नर है, ठीक है ना। तो तीन मेंबर किसके तरफ से? RBI की तरफ से। शक्तिकांत दास तो होंगे होंगे, मृदुल सागर और माइकल देव पात्रा, ठीक है ना। तो तीन RBI सदस्य हो गए और तीन सरकार के सदस्य, तीनों का नाम मैंने यहाँ पे बता दिया। और टोटल Monetrary Policy कमेटी में कितने मेंबर होते हैं? छह। अगर यहाँ से क्वेश्चन पूछ दे तो आप छह टिक कीजिएगा, तीन गवर्नमेंट का और तीन RBI का। Monetrary Policy कमेटी कितने महीनों में बैठती है? तो हर दूसरे महीने बैठती है, यानी कि दो महीने बाई मंथली इसका रिव्यू होता है। Monetrary Policy कमेटी को कब बनाया गया? तो 2016 में, यानी 27 जून 2016 में इसको बनाया गया। मेंबर कौन कौन है ये बात आपसे नहीं पूछेगा, इसलिए नहीं पूछेगा क्योंकि ये टफेस्ट क्वेश्चन हो जाएगा, टफेस्ट। फिर भी मैंने आपको मेंबर का नाम बता दिया है, मृदुल सागर, शक्तिकांत दास और देवव्रत पात्रा। इधर आशिमा गोयल, शशांक वीरे और जयंत वर्मा, ठीक है ना। तो ये मौद्रिक ने पॉलिसी के कमेटी हो गई। अब मौद्रिक पॉलिसी के अगले पॉइंट्स के बारे में, यानी कि इसके इंस्ट्रूमेंट के बारे में बात करते हैं। और जब मौद्रिक पॉलिसी के इंस्ट्रूमेंट के बारे में बात करते हैं तो हमारे सामने में दिखता है repo rate, reverse repo rate, CRR, SLR, सारे के सारे हमारे सामने में दिखता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे रेट वगैरह यहाँ पे लिखा हुआ है, इस रेट को हम आपको फिर से एक बार आएंगे, आपको समझाएंगे, बताएंगे। लेकिन सबसे पहले हम बोर्ड पे चले और बोर्ड पे हम आपको समझाते हैं। तो मैं मैं जिस तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा उस तरीके से आप Monetrary Policy के कमेटी को और Monetrary Policy को समझने की कोशिश कीजिए। अगर आप उस तरीके से समझ जाते हैं तो फिर आपको हमेशा के लिए वो याद रह जाएगा। इस बात का विश्वास के साथ हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं। चलिए ठीक है, हम आपको समझाते हैं Monetrary Policy के इंस्ट्रूमेंट। और सबसे पहले हम लिखते हैं इंस्ट्रूमेंट कौन-कौन से हैं। जरा बड़ा ध्यान से देखिएगा, बड़े ध्यान से हमको समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। इंस्ट्रूमेंट है Monetrary Policy के रेपो, ठीक है, रिवर्स रेपो, आर रेपो, ठीक है ना, दो हो गए। तीसरा है सीआरआर, एसएलआर, ठीक है, एसएलआर सीआरआर हो गया। एक है एमएसएफ, एक क्या है एमएसएफ, ठीक है ना। तो ये Monetrary Policy के कुछ इंपॉर्टेंट जो है ना आपके पास, और एक और है बैंक रेट, ठीक है, एक एक और क्या है बैंक रेट। तो जरा मैं बैंक रेट को भी लिख दूं यहाँ पे, ध्यान रखिएगा, ठीक है, बैंक रेट भी लिख देता हूं, बैंक रेट, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच और छः, इन छह को हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं, एक एक करके, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए मैं कलर चेंज करता हूं और कलर चेंज करके मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं। सबसे पहला अलग अलग कलर से हम बात करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला रेपो रेट। रेपो रेट क्या होता है, मैं देखो एक बैंक और एक RBI के बीच में जो पूरी कहानी चलती है वही है ये, क्योंकि RBI से साधारण जो आम जन है उसकी कोई इंटरेक्शन नहीं होती है। तो RBI के साथ इंटरेक्शन किसका होता है, तो एक बैंक का होता है। और एक बैंक का किस तरीके से RBI के साथ इंटरेक्शन होता है वो जरा हम एक बार देखने की कोशिश यहाँ पे करेंगे, ठीक है। चलो अब यहाँ पे बड़ा ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे लिखता हूं RBI, RBI और आगे हम लिखते हैं क्या, बैंक, बैंक। अब हम क्या करने वाले हैं वो जरा अगर आपको बताऊं तो मैं हम ये करने वाले हैं कि सारे जो इंस्ट्रूमेंट है इसका मतलब समझने वाले हैं कि इससे होता क्या है। तो रेपो रेट में क्या होता है, रेट हम आपको बताएंगे फिर से एक बार वापस चल के। रेपो में क्या होता है, रेपो में RBI RBI बैंक को पैसा देती है। तो जब हम ये बात बोलते हैं कि RBI बैंक को पैसा देती है तो हम कुछ ऐसे कर देंगे, यानी कि RBI बैंक को पैसा क्या करी, दिया, है ना, बैंक को पैसे दिया, दिया, है ना, RBI बैंक को पैसा क्या किया, दिया, ठीक है। चलिए रिवर्स रेपो में क्या करते हैं, रिवर्स रेपो में दूसरा कलर से मैं फिर से ले लूं, रिवर्स रेपो की बात करते हैं और फिर से लिखता हूं मैं RBI और फिर से लिखता हूं यहां मैं बैंक, ठीक है। और रिवर्स रेपो में क्या होता है कि RBI बैंक से पैसा लेती है, यानी कि अब इसका जो साइकिल बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा, कैसा बनेगा, ऐसा, यानी कि यहां पर क्या है, लिया, RBI पैसा लिया और यहां पे क्या था, दिया, ठीक है, यहां पर दिया, ठीक है ना। चलिए सीआरआर में क्या होता है वो अगर हम बताएं, सीआरआर में कैश रिजर्व रेशियो होता है, हर चीज मिल दिखा हुआ मिल जाएगा, आप बस इसको खोपड़िया में हटा लो जैसा मैं बताना चाहता हूं। फिर से मैं यहां पे इस बार व्हाइट कलर ही लेता हूं, RBI और बैंक लिखता हूं, और इसमें क्या होगा कि फिर से बैंक जो है ना RBI में क्या करेगी, पैसे को जमा करेगी, जमा करेगी, RBI बैंक में पैसा जमा करेगी, सीआरआर। और एसएलआर में क्या होगा वो फिर से बताता हूं, यानी कि RBI और यहां पे बैंक, ठीक है ना, RBI और बैंक। और फिर यहां क्या होगा वो अगर मैं आपको बताऊं तो यहां कुछ ऐसा होगा कि बैंक अपने ही पास, अपने ही पास जो है ना सिक्योरिटी के रूप में रख लेती है पैसा, गोल्ड वगैरह ये सब सिक्योरिटी के रूप में। और सीआरआर के रूप में कैश जमा होता है, कैश, कैश, सीआरआर में कैश और एसएलआर में गोल्ड। सीआरआर में क्या होता है, RBI को दे देती है और एसएलआर में अपने ही पास बैंक दे देती है, लेकिन पूरा इंस्ट्रक्शन कितना हो, किसका होगा, RBI का, कि आप ऐसा करेंगे। एमएसएफ, एमएसएफ क्या होता है, जरा एमएसएफ में इसी कलर से मैं एमएसएफ को इस कलर से कर देता हूं, फिर से लिखूंगा मैं RBI, RBI और फिर से लिखूंगा मैं बैंक एमएसएफ। और एमएसएफ में क्या होता है कि RBI बैंक को देती है, मैं कलर जरा एक बार चेंज कर दूं, RBI बैंक को क्या करती है, देती है, यानी कि क्या देती है, पैसे देती है, पैसे, पैसे देती है। किसका क्या रेट है वो हम बाद में बात करेंगे, पहले देख ले कि हो क्या रहा है इन सारे चीजों में। और अब बच गया हमारे पास बैंक रेट, तो बैंक रेट को हम लोग देखते हैं फिर से, यहाँ पे बैंक रेट की बात कर रहे हैं, बैंक रेट फिर से करता हूं RBI, RBI और फिर से करता हूं यहां पे बैंक, और यहां पर <clears throat> फिर से यहां पर हम आपको एक बनाते हैं क्या ये, और फिर से यहां पर क्या है, RBI बैंक को क्या करता है, दिया। अब यहां जो मैंने ये चीजें बनाई है इसको बड़ा सिंप्लीफिकेशन करके मैंने आपको बताने की कोशिश किया है। अगर रट्टा मारोगे, अगर आप आ, क्या बोलते हैं आ, परिभाषा का, तो आप रट्टा मारते हुए रह जाओगे और फिर आपको याद नहीं रहेगा। तो मेरे हिसाब से अगर आप पढ़ लेंगे, अगर मेरे हिसाब से चीज़ों को एनालाइज कर लेंगे, तो यकीन मानिए आपको रट्टा नहीं मारना होगा। इस बात का हम आपको यकीन दिलाते हैं। कैसे नहीं मारना होगा, तो जैसे ही रेपो रेट आपके दिमाग में आएगा वैसे ही समझ जाइएगा कि बैंक को RBI पैसा देगा, यानी बैंक जाएगा आ, हमको पैसा दीजिए, हमको ज़रूरत है पैसा का साहब, हमको पैसा दीजिए, ऐसा करने लगेगा। ठीक है, जब रिवर्स रेपो रेट की बात आएगी, रिवर्स रेपो रेट की यहां पर ध्यान दीजिएगा, तो रिवर्स रेपो रेट में क्या करेगा, रिवर्स रेपो रेट में यहां पे बैंक फिर हाथ जोड़ करके आ जाएगी RBI के पास, मेरे पास ज़्यादा पैसा है अपने पास रख लीजिए प्लीज, मेरे पास ज़्यादा पैसा है अपने पास रख लीजिए। यानी कि रिवर्स रेपो रेट में RBI जो है ना बैंकों से पैसा वापस लेती है, यानी कि आ, आ, क्या बोलते हैं, तरलता को निकालने के लिए वहां उसे वापस लेती है बैंक से। ठीक है ना। चलिए, बैंकों के अधिशेष मनी, इसको ऐसे कहा जाता है कि जो बैंक का अधिशेष यानी कि जो बैंकों के पास पैसा बच गया है एनडी जो भी उसके रोजमर्रा के ट्रांजैक्शन के बाद, तो वो अगर जो अगर अधिशेष है तो वो RBI में जमा करा सकता है। तो रिवर्स रेपो रेट में क्या होता है, नाम ही है रेपो रिवर्स, रेपो में दिया रिवर्स में लिया, रेपो में दिया रिवर्स में लिया, रेपो में RBI दिया रिवर्स में RBI लिया, किससे, बैंक से। सीआरआर और एसएलआर, ये दो बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये सीआरआर और एसएलआर के बारे में जरा एक बात करें तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि हमें यहाँ पे इसके बारे में क्या बात करना चाहिए, तो वो ये बात करना चाहिए कि सीआरआर कैश रिजर्व रेशियो, नाम से ही पता चल रहा है सी से कैश, तो कैश रिजर्व रेशियो के द्वारा आरबी RBI क्या करती है, बैंकों को कहती है कि तुम अपने रोज के जो जमा खर्चा है, है ना, जमा और देना, एनडीटीएल जिसको बोलते हैं, तो जो भी आपके रोज के खर्चा है उसमें जमा और प्राप्तियां और भुगतान के बाद का जो बच जाता है उसका सर्टेन परसेंट तुम मेरे यहाँ कैश के रूप में जमा करोगे, कैश के रूप में जमा करोगे। फिर से RBI क्या किया, बैंक से ले लिया, तो रेपो रेट में भी लिया और सीआरआर में भी लिया, तो बैंक से ले लेगा सीआरआर में, ठीक है, तो यहां पे लिया पक्का। चलो अब उसके बाद एसएलआर में क्या करेगा, एसएलआर में करेगा RBI कहेगा कि तुमको जो है ना हमको देने की जरूरत नहीं है, हम पहले ही तुमसे सीआरआर के रूप में पैसा ले चुके हैं, हम पहले ही तुमसे रिजर्व रेपो रेट के रूप में पैसा लेते रहते हैं जो तुम हमसे उधार लेते हो। अब करना क्या है कि सिक्योरिटी के रूप में अगर सीआरआर में तुमने मुझे कैश दिया था तो अपने ही पास, अपने पास, अपने पास रख लो सिक्योरिटी के रूप में कुछ पैसा, पैसा नहीं गोल्ड के रूप में या फॉरेन करेंसी के रूप में लिख देता हूं मैं, ठीक है, फॉरेन करेंसी के रूप में कैसे भी आप अपने ही पास रख लीजिए पैसा, परसेंटेज हम आपको बता देंगे। तो एसएलआर में क्या कहता है RBI, एसएलआर में RBI कहता है कि आप अपने ही पास रख लीजिए। यही बात तो मैंने यहाँ पे बनाया है कि आप अपने ही पास रख लीजिए, ठीक है, मैं दूसरा कलर से कर दूं, जो दूसरा कलर था उसमें आप अपने ही पास रख लीजिए, अपने ही पास रख लीजिए। इसमें क्या कहता है, इसमें कहता है यहाँ पे, इसमें कहता है कि मेरे पास जमा करो, मेरे पास जमा करो, मेरे पास जमा करो। इसमें कहता है, ऊपर में क्या कहता है, हम तुमको उधार देंगे, हम तुमको क्या करेंगे, उधार देंगे। इसमें कहता है हम तुमको उधार देंगे, उधार देंगे, उधार देंगे। और इसमें क्या कहता है कि हम तुमसे वापस लेंगे, वापस लेंगे, वापस लेंगे, ठीक है, याद रखिएगा इस बात को। उसके बाद एमएसएफ, एमएसएफ में क्या कहता है RBI, एमएसएफ में कहता है कि देखो तुमको हम रे, रेपो रेट से उधार दिए थे कुछ पैसा, रेट क्या होगा हम बाद में बताएंगे। क्या कहता है RBI बैंक को कि तुमको हम रेपो रेट से कुछ पैसा उधार दिए थे, लेकिन अभी भी तुमको कम पड़ गया। तो बैंक बोलेगा साहब कम पड़ गया, कुछ दे ही दो हमको। तो बैंक बोलेगा ठीक है, तुमको हम तुम्हारा जो ट्रांजैक्शन है उसका एक परसेंट तक पैसा देंगे, एक परसेंट मैक्सिमम, एक परसेंट तक पैसा देंगे, लेकिन रातें भर के लिए देंगे, कल है तुमको, कल होकर के तुमको जो है ना हमको जमा करा देना, रात भर से ज्यादा के लिए नहीं देंगे। तो बैंक बोलेगा साहब रात भर में हमारा काम हो जाएगा, कल हम आपको वापस कर देंगे, जैसे ही हमको पैसा आएगा सबसे पहले आप ही का काम करेंगे वापस करने का। तो RBI कहेंगे अच्छा इतना जरूरी है, हाँ हाँ दे दीजिए। तो RBI क्या करेगी, एमएसएफ के द्वारा पैसा देगी बैंक को। कितना पैसा देगी, मैक्सिमम वन परसेंट। वन परसेंट किस चीज का, वन परसेंट तो हमने बोल दिया, वन परसेंट किस चीज का, तो बैंक के जो रोज का जमा खर्चा है उसका वन परसेंट, ठीक है। तो बैंक रोज के जमा खर्चा का वन परसेंट RBI जब देगी तो उसको मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी बोलते हैं। यहाँ पे देखिएगा मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी एमएसएफ बोलते हैं। तो ध्यान रखिए, रेपो रेट में भी RBI पैसा दे रहा है और एमएसएफ में भी RBI पैसा दे रहा है। दोनों में अंतर क्या है कि रेपो रेट में पैसा कोलेट्रल, जिसको बोलते हैं ना कि रेपो रेट में पैसा देंगे तो बदले में गिरवी क्या देगा, तो रेपो रेट में गिरवी की बात कर लेता है RBI, गिरवी की बात। गिरवी में क्या दोगे, जिसको अच्छे इकोनॉमी की भाषा में कोलेट्रल बोलते हैं, गिरवी में क्या दोगे, तो बैंक बोलेगा भैया गिरवी में जो है रख लो, लेकिन हमको पैसा दो, हमको काम है, तो आर रेपो रेट पे पैसा दे देगा। उसके बाद भी अगर बैंक को पैसा की जरूरत है तो बोलेगा भाई और पैसा की जरूरत है, और पैसा की जरूरत है, तो बोलेगा ले जाओ, एमएसएफ के हिसाब से ले जाओ। यहाँ पे कोलेट्रल की बात नहीं करेगा, लेकिन पैसा भी एक के परसेंट देगा, चूंकि पहले से कोलेट्रल इसके पास है और जानता है कि चलो ठीक है पैसा चुका देगा मार्केट में, ठीक है, तो RBI भी बेचारा पैसा दे देता है। तो एमएसएफ में भी पैसा देगा और रेपो रेट में भी पैसा देगा, लेकिन आप देख रहे हैं रिवर्स रेपो रेट में पैसा लेगा, सीआरआर में पैसा जमा करवाएगा और एसएलआर में अपने ही पास रख लेगा। अब चलते हैं बैंक रेट। बैंक रेट में क्या होता है कि RBI, बैंक रेट की बात कर रहे हैं हम, ठीक है, इसको जरा मैं एक बार अच्छे तरीके से कर दूं, ठीक है, बैंक रेट को अच्छे तरीके से कर दूं। ये बैंक रेट है हमारा, बैंक रेट, ठीक है। मैं यहाँ पे मोटा इसलिए कर देता हूँ ना ताकि आपको समझ में आए कि हम बैंक रेट के बारे में बात करेंगे। तो ये बैंक रेट है हमारा, है ना, बैंक रेट, इसको मैंने एक बड़ा सा उसमें कर दिया है। तो बैंक रेट में क्या कहेगा, RBI बैंक को पैसा देगा, RBI बैंक को पैसा देगा। यहां पर ध्यान रखिएगा कि sir reverse repo rate MSF, repo rate और एमएसएफ में देता है तो बैंक रेट में, दरअसल बैंक रेट में भी RBI बैंक को पैसा देता है। और आपको हम एक बात बता देते हैं, ये एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछे वाले क्वेश्चन है और सबसे ज़्यादा गलती भी इसी क्वेश्चन पे होता है बैंक रेट पे। तो मैं आपको क्या बता रहा हूं कि सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन है और सबसे ज़्यादा गलती भी इसी में होता है बैंक रेट में। तो क्या गलती होता है सर, अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा तो बच्चों को क्या लगता है कि नाम है बैंक रेट तो कहीं ना कहीं बैंक जो है ना अपने कस्टमर को पैसा देता है, वही हो गया बैंक रेट, बच्चों को ये लगता है। लेकिन सच्चाई यह है कि बैंक रेट एक ऐसा रेट है जिस पे RBI वाणिज्यिक बैंकों को पैसा देती है, अच्छे परिभाषा में बात करें तो, और अपने भाषा में अपने तरीके से बात करें जैसा कि हम आपको समझाते आ रहे थे, तो फिर से बैंक हाथ जोड़ के खड़ा रहेगा, भाई दे दो कुछ, दे दो कुछ, बड़े साहब दे दो कुछ, दे दो कुछ, तो RBI कहेगा जाओ ले जाओ, गरीब कहीं के, जाओ ले जाओ। तो बैंक रेट पे RBI बैंक को कुछ पैसा देगा उधार। तो ध्यान रखिएगा, तीन ऐसे हमने आपको यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट बताएं जो कि जिसमें RBI पैसा देती है, और तीन ऐसे इंस्ट्रूमेंट हमने आपको बताया जिसमें RBI डायरेक्टली इनडायरेक्टली पैसे जमा कराती है। तो इस बात को आप लगता है कि लिख लिए होंगे, लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और इसको मैं मिटा के फिर से एक बार मैं आपको बताता हूं, ठीक है, कि कौन-कौन से ऐसी इंस्ट्रूमेंट है जिसमें RBI पैसा देती है और कौन-कौन से ऐसी इंस्ट्रूमेंट है जिसमें RBI पैसा लेती है। चलिए मैं मिटाता हूं और फिर से मैं एक बार लिखता हूं। देखो रेपो रेट, मैं दूसरे कलर कर दूं, रेपो रेट में क्या होता है, RBI, RBI पैसा देती है, ठीक है। चलिए बैंक रेट, बैंक रेट में क्या होता है, RBI पैसा, आरबी सॉरी, ठीक है, RBI पैसा, RBI पैसा क्या देती है बैंक रेट में भी। और उसके बाद एमएसएफ में क्या होता है, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी, इसमें भी RBI क्या करती है, RBI क्या करती है, पैसा देती है। किसको देगी, बैंक को देगी, ठीक है। रेपो रेट में आती है, क्या बोलते हैं उसको, जो हमने कहा गिरवी पे देगी, कोलेट्रल पे देगी, और आ, क्या बोलते हैं, बैंक और एमएसएफ में कोलेट्रल पे नहीं देगी। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब कौन ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसमें RBI पैसा लेगी, तो इसको हम दूसरे कलर से करते हैं जिसमें RBI पैसा लेगी। तो रिवर्स रेपो में R E sorry R E P O, reverse repo में RBI, RBI क्या करती है, पैसा लेती है, ठीक है। उसके बाद सीआरआर में यानी कैश रिजर्व रेशियो में RBI क्या करती है, RBI क्या करती है, पैसा लेती है। और एसएलआर में, एसएलआर में RBI क्या करती है, RBI क्या करती है, कहती है अपने ही पास रख लो, यानी कि अपने ही पास रखने की बात करती है। और ये अपने पास किसके लिए कहती है, तो यहां पर ध्यान देखो, बैंक के लिए, बैंक के लिए कहती है, बैंक के लिए कि अपने ही पास रख लो। तो सीआरआर में कंडीशन क्या है, कैश का कंडीशन है सीआरआर में। और एसएलआर में कंडीशन क्या है, तो एसएलआर में गोल्ड का कंडीशन है, फॉरेन रिजर्व की कंडीशन है, फॉरेन करेंसी का कंडीशन है, ठीक है, या कुछ बॉन्ड पेपर वगैरह जो सिक्योरिटी मनी होती है उस सब की कंडीशन है। तो यहां पे ध्यान दीजिएगा, जो मैंने समझाने की कोशिश किया है कि तीन एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिससे RBI उधार देती है बैंक को, और तीन ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिससे RBI बैंक से पैसा जमा कराती है। अब ये बात अगर आपको समझ में आ गया, जिसको मैंने दोहरा दिया है, तो फिर सारा Monetrary Policy खत्म हो गया। अब सिर्फ आपको मुझे परिभाषा बताना है, परसेंटेज बताना है, जो अपने कॉपी में लिख लीजिएगा। और कॉपी में कहाँ, परिभाषा तो आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, कॉपी में कैसे लिखेंगे, कॉपी में लिखेंगे आप वहीं पे जहां है यहाँ पे लिख देंगे, यहीं पे परसेंट लिख देंगे। मान के चलो रेपो रेट का परसेंट तो यहीं पे लिख दो, बैंक रेट का परसेंट यहीं लिख दो। मैं ऐसे ऐसे करके लिखोगे तो ये भी याद हो जाएगा, क्योंकि ये आपका पढ़ा हुआ समझा हुआ पॉइंट है।
चलो देखते हैं कि हम लोगों ने क्या अब परिभाषा गढ़ा है RBI का, वो एक बार हम यहाँ पे देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आ गया हमारे पास रेपो रेट। मिटाता हूं मैं इन सबको और देखो क्या लिखा हूं मैं। लिखा ये हूं, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ बेटा, परेशान होने की जरूरत नहीं है, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है। लिखा हूं कि the interest rate at which R Reserve Bank provide overnight liquidity to bank. Liquidity का मतलब उधार होता है बेटा, ठीक है, ज्यादा ध्यान नहीं दीजिएगा, ये इकोनॉमी की भाषा है, इकोनॉमी की भाषा में हमको पढ़ना ही नहीं है, हमको इकोनॉमी की भाषा में पढ़ना, हमको तो आम बोलचाल के उधार लिया है तुम, लिक्विडिटी, अरे बा ऐसा बोला, उधार लिया, उधार उधार, ठीक है, कर्जा लिया है कर्जा, against the collateral government and other approval securities. Rate कितना है? फोर परसेंट। हिंदी में क्या लिख दिया वो देखो, वह ब्याज दर जिस पर रिजर्व बैंक सरकार और अन्य अनुमोदित प्रतिभूतियों के संपार्श्विक यानी कि कोलेट्रल पर गिरवी, इसको बोलते हैं, संपार्श्विक का मतलब गिरवी, गिरवी बेटा हमको इकोनॉमी की भाषा में जाना नहीं है, तुम गिरवी रखा, गिरवी के विरुद्ध बैंकों को तरलता यानी कि कर्जा, तरलता नहीं कर्जा लिखो, कर्जा देती है, और किस दर पे? चार परसेंट के दर पे, और ये क्या है? रेपो, यानी कि कोई चीज RBI में गिरवी रखो और उसके बाद चार परसेंट पर पैसा लेके आओ तो वो क्या हो गया? Repo rate. Reverse repo rate क्या है? आसान भाषा में समझो, रिवर्स रेपो रेट क्या है? वह ब्याज दर जिस पर रिजर्व बैंक सरकारी प्रतिभूति, प्रतिभूति का मतलब बॉन्ड पेपर होता है, संपार्श्विक, फिर से वही बात है गिरवी वाला, के एवज में बैंकों से रातों रात तरलता यानी कि कर्जा अवशोषित करता है, यानी कि ले लेता है, तो 3.35% रिवर्स रेपो रेट है। यानी इसमें क्या होगा कि जो लिक्विडिटी बैंक ने, जो लिक्विडिटी बैंक ने RBI को दिया, उसी लिक्विडिटी को RBI बैंक को देगी और उससे पैसा ले लेगी। तो जब पैसा ले लेगी तो वो पैसा कितने परसेंट पर देगी? 3.35% पे रिवर्स रेपो रेट। इसमें ऐसे भी कहा जाता है कि जो बैंक का अधिशेष पैसे हैं वो RBI के पास बैंक जमा कराती है, जिस दर पे उसे रिवर्स रेपो रेट कहते हैं, यानी कि 3.35% रेट है। अच्छा, एक बात ध्यान रखिएगा, ये रेट चेंज भी होते हैं हर दूसरे महीने। तो अभी मैं पढ़ा रहा हूं, आप तक जब पहुंचेगा या आप जब देखेंगे तो अगर रेट चेंज हो गया होगा तो आप एक बार चेक करके रेट देख लेंगे। अब जिस समय मैं पढ़ा रहा हूं उस समय रेट यही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है यहाँ पे ध्यान रखिएगा, एमएसएफ, अस्थाई सीमांत अस्थाई सुविधा, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। इसमें हमने क्या कहा था? पैसा दिया था, किसने? RBI ने। तो यहीं पे लिखा हुआ, एक ऐसी सुविधा जिसके तहत अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक, ये वही हुआ बैंक, सिंपल इतना लिख देते हैं ना, बैंक लिखो, बैंक जो है ना रिजर्व बैंक से पैसा लेता है, पैसा, ठीक है ना, कितना परसेंट पे? 4.25%। और ये कितना अधिकतम लेगा? 1% से ज्यादा नहीं देगा। कितना? 1% ज्यादा।
बैंक रेट क्या होता है? फिर से वही बात, बैंक दर वह ब्याज दर है जिस पर RBI बैंकों को पैसा उधार देता है। यह परिभाषा सही है, इसी परिभाषा के आधार पर सबको देना चाहिए था। और बैंक दर क्या है? 4.25 परसेंट। ध्यान रखिएगा, जो बैंक दर है वही दर एमएसएफ का भी है, ठीक है ना। तो दोनों ही उधार देने की प्रक्रिया है, ये बात आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए। और रेपो भी उधार देने की प्रक्रिया है, समझ लीजिए। लेकिन रिवर्स रेपो रेट क्या है? लेने की प्रक्रिया है, पैसा वापस लेने की, ठीक है। चलिए, और उसके ऊपर टैक्स देगा। अब चलिए सीआरआर क्या है, जिसको कैश रिजर्व रेशियो बोलते हैं, सीआरआर जिसको कैश रिजर्व रेशियो बोल लेते हैं हम लोग, वो क्या है वो देखते हैं, ठीक है। नगद आरक्षित अनुपात हिंदी में बोलते हैं, सीआरआर इंग्लिश में बोलते हैं, पूरा नाम भी कभी-कभी पूछ लिया जाता था पहले। है क्या कि एक बैंक जो है ना RBI के पास अपनी शुद्ध मांग और सावधि देनदारियों, जिसको बोलते हैं एनडीटीएल यानी कि net demand and time liability, इसका सर्टेन परसेंट, नेट डिमांड और टाइम लायबिलिटी का सर्टेन परसेंट कहां रखती है? बैंक में। किस रूप में? कैश के रूप में रखती है, तो वो चार परसेंट है। कितना है? चार परसेंट। तो ध्यान रखिएगा कि औसत दैनिक शेष जो एक बैंक को रिजर्व बैंक के पास अपनी शुद्ध मांग और सावधि देनदारियों के ऐसे प्रतिशत हिस्से के रूप में बनाए रखने की आवश्यकता होती है। और किसमें? यहाँ पे देखिए नगद में, नगद में, यहाँ पे नगद शब्द भूल गया हूं और क्वेश्चन यही पूछ जाता है, ये वीवीआई है नगद शब्द, ठीक है, कैश शब्द वीवीआई है, याद रखिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेता है कि सीआरआर किस रूप में रखा जाएगा, तो कैश के रूप में। सीआरआर कितना परसेंट है, तो चार परसेंट है। इसमें क्या होता है, तो RBI बैंकों से उसके रोज जमा और निकासी के, ध्यान रखिएगा, जमा और निकासी के चार प्रतिशत, चार प्रतिशत अपने पास नगद के रूप में रखती है एज ए सिक्योरिटी। तो ये हो गया आपका कैश रिजर्व रेशियो सीआरआर। जब हम बात करते हैं एसएलआर का, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो यानी कि एसएलआर, तो ये क्या होता है, तो ये होता है फिर से एनडीटीएल। एनडीटीएल मत समझो, देखो रोज का मांग और जमा जो है ना वो उसके बाद जो बचता है, तो आ, बैंक के मांग और जमा के बाद कुछ सर्टेन परसेंट बैंक उसके अपने पास रखेगा गोल्ड के रूप में, एसेट, लिक्विड एसेट, जैसे जैसे गवर्नमेंट का सिक्योरिटीज जिसको हम बॉन्ड पेपर बोलते हैं, कैश या गोल्ड, गोल्ड के रूप में रखेगा, और वो कितना परसेंट होगा, तो 18 परसेंट। यानी कि एसएलआर जो है ना, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं वैधानिक तरलता अनुपात, इसमें क्या होगा कि बैंक अपने पास 18 परसेंट यानी कि रोज के जमा और खर्चे का 18 परसेंट गोल्ड के रूप में या गवर्नमेंट के बॉन्ड के रूप में रखेगा एज ए सिक्योरिटी। तो ध्यान रखिएगा जो सीआरआर और एसएलआर है ये एक सिक्योरिटी के रूप में है, और सीआरआर में जब कैश जमा होगा RBI में तो हाँ RBI इसके पर लिए कोई आपको आ, क्या बोलते हैं इंटरेस्ट नहीं देगा। दरअसल ये चार परसेंट रेट है, रेट है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े।
आगे बढ़ते हैं, अगला हमारे पास में है, ध्यान रखिएगा, ओ एम ओ यानी कि ओपन मार्केट ऑपरेशन। ये क्या होता है ओपन मार्केट ऑपरेशन, वो मैं बताता हूं। दरअसल सरकार क्या करती है, सरकार के बिहाफ में RBI क्या करती है कि बाजार में, खुले बाजार में गवर्नमेंट के सिक्योरिटी, जिसको हम बॉन्ड पेपर बोलते हैं, गवर्नमेंट के सिक्योरिटीज को बेचती और खरीदती है, वही ओएमओ है, ओपन मार्केट ऑपरेशन, जिसमें गवर्नमेंट के सिक्योरिटीज को खरीदा और बेचा जाता है, ये ओएमओ है। और मार्केट स्टेबलाइजेशन स्कीम यानी एमएसएम, एमएसएस क्या है, तो इसमें क्या होता है कि गवर्नमेंट के सिक्योरिटीज को सिर्फ खरीदा जाता है। दोनों में अंतर समझो, इसमें बेचा और खरीदा जाता है और इसमें सिर्फ खरीदा जाता है। इस दोनों अंतर को समझिएगा। खुले बाजार के प्रक्रिया में इंजेक्शन और अवशोषण यानी कि के लिए ओपन मतलब कि इंजेक्शन और अवशोषण किसका, पैसे का, उसके लिए क्या होगा, सिक्योरिटीज का बेचना और खरीदना। और एमएसएस में क्या होगा, सिक्योरिटीज सिर्फ खरीदना। तो अब ये प्रक्रिया होता क्या है वो जरा समझे। दरअसल क्या है कि कभी अगर सरकार को या RBI को ये लगा कि मार्केट में मार्केट में मार्केट में पैसा डालना है, क्या करना है, पैसा डालना है, कैश का इनफ्लो करना है, इनफ्लो करना है, पैसा डालना है, कैश का इनफ्लो करना है, तो क्या करेगा, सिक्योरिटीज को सिक्योरिटीज को खरीद लेगा, खरीदेगा, खरीदेगा, सॉरी खरीदेगा। तो जब सिक्योरिटीज को बेटा जब खरीदा जाता है ना, तो मार्केट में पैसा आ जाता है। और सिक्योरिटीज को जब बेचा जाता है ना, जब बेचा जाता है तो मार्केट में, मार्केट से पैसा निकलता है, मार्केट से पैसा पैसा निकल जाता है, निकल जाता है। ध्यान रखिएगा यहां इस बात को, मैं जरा अलग इसको समझा दूं अच्छे तरीके से, ठीक है, ठीक है, अच्छे से अच्छे से समझाता हूं, देख लीजिए। यह है आपका प्रतिभूति, जिसको सिक्योरिटीज बोलते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, बॉन्ड पेपर। प्रतिभूति का अगर बेचने की बात करें, बेचना, तो मान के चलो कि ये प्रतिभूति है, ठीक है ना, ये क्या है, प्रतिभूति है, मान के चलो एक प्रतिभूति है, और इसको बाजार में बेचे तो क्या होगा, लोग इसको खरीदेंगे। तो कैसे खरीदेंगे, पैसे के बदले में। पैसा कौन लेगा, RBI. तो RBI इसको इसको बेचेगा और मार्केट से पैसा लेगा। तो बेचने से क्या होगा, मार्केट से मार्केट से पैसा पैसा लेता है, लेता है। तो जब मार्केट से पैसा लेगा RBI तो 100% इन्फ्लेशन पे क्या फर्क पड़ेगा, इन्फ्लेशन पे, तो इन्फ्लेशन कम होगा। मैं यहां पे लिख देता हूं इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन क्या होगा, कम हो जाएगा, क्योंकि मार्केट से पैसा क्या हो गया, आ गया। तो मार्केट में जब पैसे नहीं है तो महंगाई कैसे बढ़ेगी, सिंपल पॉइंट। मैंने आपको क्या कहा कि किसी भी तरीके से मार्केट में पैसा आ जाए तो महंगाई अपने आप बढ़ जाएगी। यहां क्या हो रहा है, मार्केट से पैसा ले रहे हैं तो महंगाई कैसे बढ़ेगी। एक, अगर खरीदते हैं, ठीक है, अगर खरीदते हैं बाजार से, तो बाजार से RBI अगर प्रतिभूति को खरीदती है तो उसका क्या मतलब होगा? तो उसका मतलब होगा कि जो ये प्रतिभूति आपके पास था, अब RBI कहेगा ये वाला प्रतिभूति हमको दे दो, तो आप उसको दे दीजिएगा, तो फ्री में दे दीजिएगा नहीं ना, उसके बदले RBI आपको पैसा पे करेगी। तो जब प्रतिभूति RBI खरीदती है, इसको खरीद लेगी तो बदले में आपको पैसा देगी, यानी कि मार्केट में पैसा क्या होगा, इनफ्लो हो जाएगा। वही बात हम बोले, मार्केट में यहाँ पे क्या हो, मार्केट में, मार्केट में पैसा, मार्केट में पैसा आ जाएगा, आ जाएगा। तो जब मार्केट में पैसा आ जाएगा तो इन्फ्लेशन पे क्या असर पड़ेगा? तो इन्फ्लेशन यहां पे लिख देता हूं, इन्फ्लेशन जो है ना क्या होगा, बढ़ जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, जब प्रतिभूति को बेचते हैं तो इन्फ्लेशन घट जाता है, और जब प्रतिभूति को खरीदते हैं तो इन्फ्लेशन बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि खरीदने से बाजार से पै, में पैसा एंट्री होती है। अरे भाई, आपसे प्रतिभूति लिया या आपसे कोई सामान लिया RBI और बदले में आपको पैसा दिया, तो इसका मतलब आपकी जेब में पैसा गया, और जेब में पैसा जाएगा तो ये बात हंड्रेड परसेंट है कि वो खर्चा होगा, तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। और अगर RBI आपको अपनी प्रतिभूति बेचा और आपने उसको खरीद लिया तो आपके जेब से पैसा कहां चला गया, RBI के पास। अब खर्चा करने के लिए पैसा नहीं है तो इन्फ्लेशन घट जाएगा, ठीक है। और एमएसएस, ये तो हो गया, ये तो हो गया ओएमओ का हाल, ओएमओ, ठीक है, ओएमओ। लेकिन जब एमएसएस की बात करते हैं तो एमएसएस कब लाया जाता है, एमएसएस वो समझ लीजिए, एमएसएस लाया जाता है जब मार्केट में लिक्विडिटी बहुत ज्यादा हो। लिक्विडिटी का मतलब होता है कि मार्केट में पैसा बहुत हो, मैं आम भाषा में समझा रहा हूं, मार्केट में पैसा बहुत हो, बहुत हो पैसा। तो जब मार्केट में पैसा बहुत है और इससे कंट्रोल नहीं हो रहा है ओएमओ से, तो क्या करेगा, आपको एमएसएस जैसा एक प्रावधान लेके आएगा जिसमें सिक्योरिटी को क्या करेगा, सिक्योरिटी को क्या करेगा, सिर्फ बेचेगा, खरीदेगा नहीं। तो मार्केट में सिक्योरिटी को बेचेगा, और मार्केट में जब सिक्योरिटी को बेचेगा तो इन्फ्लेशन क्या होगा, इन्फ्लेशन क्या होगा बेटा, घटेगा। तो एमएसएस के का जो पूरा का पूरा रोल है सिर्फ सिक्योरिटी को बेचने का, और और एमओयू का रोल है बेचने का भी और खरीदने का भी। ये बात आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए, यही बात मैंने यहाँ पे बताया है और इसको आप समझ गए होंगे मेरे हिसाब से। तो ध्यान रखिएगा, ओएमओ में क्या होता है, ओएमओ में देखिए, इसमें क्रमशः तरलता के इंजेक्शन और अवशोषण के लिए सरकारी प्रतिभूतियों की खरीद और बिक्री दोनों शामिल है। और इसमें क्या होता है, अर्थव्यवस्था में सरकारी प्रतिभूतियों को बेचकर अतिरिक्त तरलता या मुद्रा की आपूर्ति को वापस लेना सिस्टम में उच्च तरलता होने पर एमएसएस का प्रयोग किया जाता है। यानी कि मार्केट में अगर तरलता ज्यादा है, पैसा ज्यादा है बाजार में, तो उसको निकालने के लिए एमएसएस का प्रयोग करते हैं और ओएमओ का भी प्रयोग करते हैं, लेकिन ओएमओ में निकालने और डालने दोनों का प्रयोग होता है। यानी कि पैसा को बाजार में देना है या पैसा बाजार से निकालना है, दोनों ही हालात में ओएमओ काम कर जाएगा। लेकिन एमएसएस में सिर्फ पैसा बाजार से वो निकालेगा, पैसा बाजार में डालेगा नहीं एमएसएस के केस में। ये बात समझ में आ गया, ठीक है ना। चलिए, अगर ये बात आपको समझ में आ गया तो अब मैं थोड़ा सा आगे एक छोटा सा बात इन्फ्लेशन के लेकर के और जितने भी मौद्रिक नीति है उसको समझाता हूं, ठीक है। जो मौद्रिक इंस्ट्रूमेंट है, इन्फ्लेशन लिख देता हूं मैं, इन्फ्लेशन और मौद्रिक इंस्ट्रूमेंट को आपको समझाता हूं। अगर सीआरआर, अगर सीआरआर यानी सीआरआर का रेट कम हो गया, रेट कम हो गया तो इन्फ्लेशन क्या होगा, बढ़ जाएगा। अगर एसएलआर का रेट कम हो गया तो इन्फ्लेशन पे क्या असर पड़ेगा, डू बढ़ जाएगा। अगर रेपो रेट अगर कम हो गया, आर रेपो रेट, तो इन्फ्लेशन पे क्या फर्क पड़ेगा, बढ़ जाएगा। अगर एमएसएफ अगर कम हो गया, कम हो गया तो इन्फ्लेशन पे क्या फर्क पड़ेगा, बढ़ जाएगा। अगर बैंक रेट कम हो गया, बैंक रेट कम हो गया, बैंक रेट, तो इन्फ्लेशन पे क्या फर्क पड़ेगा, बढ़ जाएगा। और यहाँ पे देखिए, ये पॉइंट आप अच्छे तरीके से अपने कॉपी अपने दिमाग में बैठा लीजिए, और यही मैं दूसरे कलर से कर देता हूं। दूसरे कलर से अगर सीआरआर, देखिए अगर सीआरआर बढ़ गया यानी रेट बढ़ गया तो इन्फ्लेशन क्या होगा, कम हो जाएगा। एसएलआर बढ़ गया तो इन्फ्लेशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अगर रेपो रेट बढ़ गया तो इन्फ्लेशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। एमएसएफ का रेट बढ़ गया तो इन्फ्लेशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। बैंक रेट अगर बढ़ गया तो एमएस इन्फ्लेशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये बात आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा, अपने कॉपी में ये बात आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा, ठीक है ना, ठीक है। यानी कि दोनों ही अलग अलग कलर में मैंने बता दिया। अगर यहां बढ़ेगा तो इसी कलर का यहां घटेगा, यानी कि RBI का जो मौद्रिक नीति है और मौद्रिक इंस्ट्रूमेंट है उससे इन्फ्लेशन का क्या इनवर्स रिलेशन है, सही बात समझ लीजिए। और इसको अगर समझना है तो मैं एक पॉइंट में आपको समझा देता हूं, फिर हम इस चीज़ों को आगे रोकते हैं। पॉइंट में क्या समझाऊंगा कि मान के चलो कि सौ रुपया सीआरआर या एसएलआर कोई भी है, सीआरआर करा और सौ रुपया बैंक के पास है और सीआरआर का रेट बढ़ा दिया तो चार परसेंट बढ़ा दिया, यानी कि चार परसेंट था तो उसे क्या कर दिया, पांच, यानी चार से पांच कर दिया। तो क्या हुआ वो देखो, दोनों तरफ सौ रुपया देखते हैं। अब बैंक का एनडीटीएल है सौ रुपया और सीआरआर रेट है चार रुपया, तो बैंक कितना पैसा कैश के रूप में जमा करेगी RBI में, चार रुपया। तो बैंक के पास कितना पैसा बच गया, छियानवे रुपया। तो बैंक के पास खर्चे के लिए, यहाँ पे बैंक है, बैंक के पास खर्चे के लिए कितना पैसा बच गया, छियानवे। RBI को कितना जमा किया, चार रुपया, ठीक है, तो छियानवे रुपया खर्चा करेगा। अब अगला सिचुएशन, रेट बढ़ गया, रेट क्या हो गया, बढ़ गया, तो रेट अगर बढ़ गया तो कितना हो गया, पांच परसेंट मान के चलिए, तो पांच परसेंट। अब देखिए तो क्या रुपया RBI को देगा, तो RBI को देगा पांच रुपया, ठीक है। बैंक के पास कितना पैसा बच गया, पंचानवे रुपया बैंक के पास बच गया। खर्चा कितना करेगा, पंचानवे। पहले वाला में कितना खर्चा किया, छियानवे। तो अगर सीआरआर में रेट बढ़ा दिया तो इन्फ्लेशन क्या होगा, घट जाएगा। कैसे, देखो पहले बैंक के पास एक रुपया था, छियानवे रुपया खर्चा करने के लिए था, रेट बढ़ा दिया अब पंचानवे रुपया खर्चा करने के लिए, यानी कि एक रुपया कम खर्चा करने के लिए बैंक के पास है। और ये तो मैंने समझाने के लिए एक रुपया कहा है, मैं आपको बता दूं कि एक रुपया का के एग्जिट एक रुपया को बढ़ने और घटने से इतना नहीं बढ़ता, आपको मालूम है point two five, point five zero बढ़ाते हैं, क्योंकि पॉइंट टू फाइव के बढ़ने और घटने से साठ हज़ार, पैंसठ हज़ार, सत्तर हज़ार करोड़ मार्केट में चला जाता है या मार्केट से निकल जाता है। मात्र पॉइंट टू फाइव का इतना बड़ा असर है। एक रुपया का असर का मतलब लाखों करोड़ रुपया मार्केट में चला जाएगा, लाखों करोड़ रुपया मार्केट से वापस आ जाएगा, इतना बड़ा असर होता है। तो एक परसेंट आप देखिएगा कभी भी नहीं ऊपर नीचे होता है, पॉइंट टू फाइव होता है और नहीं तो पॉइंट फाइव जीरो होता है। एक परसेंट होने का मतलब है कि फिर देखिएगा महंगाई कुछ ही दिनों में आपको दिखाई देने लगेगा मार्केट में, क्योंकि लोगों के हाथ जेब में पैसा हो जाएगा, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, तो ये सबके साथ सेट कर सकते हैं। ये सीआरआर, यहाँ पे एसएलआर लिख दो, रेपो रेट लिख दो, बैंक रेट लिख दो, कुछ भी लिख दो, सबके साथ वही सेटिंग होगा। तो सेटिंग अगर वही होगा तो सीधा बात यह है कि सीआरआर घटेगा तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा, सीआरआर बढ़ेगा तो इन्फ्लेशन घटेगा, एंड ऑल यहाँ पे समझ गए। तो इन्फ्लेशन के साथ बैंक का जो रेट है वो बात है। अब क्वेश्चन कैसे पूछा है अगर उसके ऊपर बात करें तो क्वेश्चन पूछता है बड़ा तरीके से, और वहां पे अगर खोपड़िया नहीं खुला आपका और मेरा समझाया हुआ आपको ध्यान में नहीं आया तो फिर आप गलती कर जाएंगे। जैसे क्वेश्चन कैसे पूछेगा कि अगर मार्केट में सीआरआर के रेट कम हो गए तो क्या फर्क पड़ेगा, मुद्रास्फीति बढ़ जाएगा, मुद्रास्फीति घट जाएगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो अब सीआरआर बढ़ गया तो अब आप क्या करेंगे कि आ, आ, इस तरीके से कर सकते हैं, अगर ना ध्यान रहे तो इस तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले तो इन्वर्स रिलेशन समझ लो, सीआरआर बढ़ गया तो इन्फ्लेशन घट जाएगा, लेकिन नहीं कर सकते तो इस तरीके से कर लो कि सौ रुपया में चार परसेंट था, पाँच परसेंट हो गया, यानी कि पहले छियानवे रुपया खर्चा करने के लिए अब पंचानवे रुपया है, तो इसका मतलब है कि बैंक के पास पैसा खर्चा करने के लिए कम है, और जब बैंक के पास पैसा खर्चा करने के लिए कम है तो इन्फ्लेशन कम होगा। जैसे ही खर्चा करने के लिए पैसा कम शब्द आ गया दिमाग में तो इन्फ्लेशन कम, और जैसे ही खर्चा करने के लिए पैसा ज्यादा शब्द आ गया तो इससे इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। और वो बाजार में पैसा चाहे जैसे आए, चाहे C R S L R के रेट के द्वारा जिसको बैंक रेट या जिसको Monetrary Policy रेट बोलते हैं, चाहे वो टैक्स के द्वारा कम करने या ज़्यादा करने से पैसा आए या घटे, या आपके इनकम के कारण, आपके सैलरी बढ़ने घटने के कारण, जैसा भी प्रभाव हो आपको इन्फ्लेशन से उसको जोड़ लेना है, और इस तरीके से आपको क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। गलती आपसे नहीं होगा, लेकिन आपका खोपड़ी खुलेगा तब आपको ये क्वेश्चन बन पाएगा, ठीक है ना। तो ये C R R, S L R और मौद्रिक नीति के इंस्ट्रूमेंट के बारे में हम लोगों ने बात किया, खूब अच्छे से मैंने आपको बताने की कोशिश किया है। हम लोग अब अगले टॉपिक में Indian Financial Market के ऊपर बात करते हैं, है ना। भारतीय जो वित्तीय बाजार है हम उसके ऊपर में बात करेंगे।
तो जब भारतीय वित्तीय बाजार को हम देखते हैं तो इसमें मुख्य रूप से दो प्रकार के मार्केट हमें दिखाई पड़ता है। एक है मुद्रा बाजार और जिसको मनी मार्केट बोलते हैं, और एक है कैपिटल मार्केट यानी कि पूंजी बाजार। तो हम दोनों मार्केट के बारे में बात करेंगे। एग्जाम में जो आपका क्वेश्चन है बड़ा आसान पूछा है, और वो कैसे पूछा है कि मुद्रा बाजार जो होता है ना वो शॉर्ट टर्म का मार्केट है, यानी कि कम अवधि का मार्केट है, और यही क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है और यही आपका काम खत्म हो जाता है। और जो कैपिटल मार्केट है यानी कि पूंजी बाजार है वो लॉन्ग टर्म का मार्केट है, और यहीं पे आपके एग्जाम का क्वेश्चन समाप्त हो जाता है। तो जब भारतीय वित्तीय बाजार की बात करते हैं तो हम दो प्रकार के बाजार की बात करते हैं, ठीक है ना, दो प्रकार की। एक होता है हमारा मुद्रा बाजार, मुद्रा, और एक होता है हमारा पूंजी बाजार यानी कि कैपिटल मार्केट, ठीक है, जो आपके सामने में दिख रहा है। तो मुद्रा बाजार में क्या देखते हैं कि कम समय के लिए ट्रांजैक्शन किया जाता है, यानी कि कम अवधि के लिए, यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको, कम अवधि के लिए, जिसमें एक रात से लेके एक वर्ष तक के वित्तीय जो संसाधन या वित्तीय जो उपकरण है उसका खरीद बिक्री किया जाता है। अब इसमें ध्यान रखिएगा, इसमें क्या क्या आता है कम अवधि में, तो इसमें आता है मांग मुद्रा बाजार, वाणिज्यिक बिल बाजार, वाणिज्यिक प्रपत्र, नीचे प्रमाण पत्र, कोषागार, बिल बाजार। इसको अगर आप इंग्लिश में देखें तो शायद ज़्यादा समझ में आएगा। Call money market, commercial market, commercial paper, deposit certificate, treasury bill, ठीक है, ये सारे आपको मनी बिल के अंतर्गत में आते हैं और मनी सॉरी मनी मार्केट के अंतर्गत में आते हैं। और मनी मार्केट का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि ये कम समय के लिए, कम समय में कितने से कितने दिनों के लिए, यानी कि एक रात से लेकर के एक साल के जितने भी इंस्ट्रूमेंट है उसका क्या करता है, क्रय विक्रय करता है, उसका सेल और परचेज करता है, क्रय विक्रय करता है। ये बात आप ध्यान में रखिएगा, क्रय विक्रय करता है एक साल से लेकर के, एक रात से लेकर के एक साल के पूरा का पूरा कहानी का, ठीक है। ये हो गया आपके मुद्रा बाजार में। आपके एग्जाम का क्वेश्चन यही देगा, ठीक है ना, एग्जाम का क्वेश्चन यही देगा। और ये पॉइंट अगर आप लिखेंगे तो लिख सकते हैं, लेकिन आपके एग्जाम का बात हम आपको यहाँ पे बता दिए हैं। अब अगर आप पूंजी बाजार के बारे में बात करते हैं, पूंजी बाजार, तो ये एक दीर्घकालीन बाजार है, यानी कि लंबे समय का बाजार है, दीर्घकालीन। तो यहाँ पे एग्जाम का क्वेश्चन समाप्त हो जाता है कि दीर्घकालीन बाजार है, ठीक है। चलिए, पूंजी बाजार में फिर दो प्रकार के बाजार आते हैं, एक होता है प्राथमिक बाजार और एक होता है द्वितीयक बाजार। तो प्राथमिक बाजार यानी प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट। तो प्राथमिक बाजार का क्या मतलब होता है कि पहली बार प्रतिभूति का जब बाजार में विक्रय किया जाए तो उसे प्राथमिक बाजार कहते हैं, ठीक है, पहली बार, ठीक है ना, पहली बार, जिसमें शेयर वगैरह दोनों हो सकते हैं, पहली बार जब बोलते हैं। और जब सेकेंडरी मार्केट की बात करते हैं तो उसी शेयर को, उसी प्रतिभूति को बार बार खरीदना और बेचा जाता है, तो उसी को सेकेंडरी मार्केट यानी पूर्व में जारी प्रतिभूतियों का व्यापार होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जब पहली बार होता है तो इसको बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफर, ठीक है ना, पहली बार हम मार्केट में आए हैं, इनिशियल पब्लिक ऑफर, जिसको हम आम भाषा में आईपीओ बोलते हैं। तो ध्यान रखिएगा, पूंजी बाजार के अंतर्गत हम दो तरीके की बाजार की बात किए, जिसमें आईपीओ की बात करें, लेकिन द्वितीयक बाजार में क्या होगा, एक बार आईपीओ आ गया और शेयर की खरीद बिक्री शुरू हो गया, तो शेयर की खरीद बिक्री शुरू हो जाना वो द्वितीयक बाजार में होता है। पहले बाजार में तो सिर्फ उसको लाया जाता है, तो जो लाया जाता है वो प्राथमिक बाजार है और दूसरे बाजार में खरीद बिक्री होता है। तो आमतौर पे आप जानते हैं कि दूसरे बाजार के बारे में हम लोग हमेशा खरीद बिक्री, अगर कोई शेयर में लगाता है पैसा तो वो होता है, और आईपीओ में लगाता है तो पहले बाजार में पैसा लगाता है। एक दूसरी बात है, दूसरे बाजार के लिए जो एक्सचेंज है या पहले बाजार के लिए जो एक्सचेंज है वो बहुत सारे हैं। जैसे आप जानते हैं कि एनएसई है, बीएसई है, ये हमारे एक्सचेंज है अपने देश में, बाहर के देशों में भी एक्सचेंज है, हम सबकी बात कर लेंगे। तो मैं फिर से एक बार बता दूं, प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट। पहले हमने क्या बताया, फाइनेंशियल मार्केट यानी कि इंडियन Indian Financial Market, जिसमें हमने दो बात की। पहला बात किया आ, क्या बोलते हैं, आ, छोटे जो अवधि का मार्केट है, और दूसरा बड़े यानी कि कैपिटल मार्केट और मनी मार्केट, ठीक है ना। दो तरीके की बात हमने यहाँ पे किया। जो मनी मार्केट है वो शॉर्ट टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए जो मनी मार्केट है, और जो कैपिटल मार्केट है इसको दो भागों में बांटते हैं। पहला तो ये लॉन्ग टर्म के लिए है, लॉन्ग टर्म के लिए, और इसको दो भागों में बांटते हैं। एक है प्राइमरी मार्केट, प्राइमरी, और एक है सेकेंडरी मार्केट, सेकेंडरी, ठीक है। ये यहाँ पे Indian Financial Market के बारे में हम लोगों ने छोटा सा बात किया। अब प्राइमरी मार्केट में आपने जैसा कि देखा कि आईपीओ वगैरह आते हैं, और सेकेंडरी मार्केट में आपने क्या देखा कि जो आईपीओ होते हैं उसी की फिर से खरीद बिक्री हम लोग करना शुरू करते हैं, तो वो सेकेंडरी मार्केट का पॉइंट हो जाता है। अब यहाँ पे आगे देखते हैं कि हमारे देश में जो इंपॉर्टेंट एक्सचेंज है वो कौन-कौन सा है। तो हमारे देश में एक्सचेंज है एनएसई, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है ना। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बिरानवे तिरानवे में की गई थी, यहाँ पे 92 93 भी कहीं होता है, फेरवानी कमेटी के अनुशंसा पे। और ये क्वेश्चन एग्जाम का बना है। कौन से कमेटी के अनुशंसा पे? फेरवानी कमेटी के अनुशंसा पे 92 93 में बनी है। मुख्यालय मुंबई में है और इसका सूचकांक निफ्टी है। निफ्टी के नाम से आप फेमस है, आप जानते हैं। NSE, national stock exchange, NSE, Pherwani समिति, मुख्यालय बंबई, निफ्टी। और निफ्टी 50, निफ्टी में 50 बड़े बड़े जो 50 जो बड़े बड़े शेयर हैं, इंपॉर्टेंट शेयर है, उसका एक पूरा का पूरा आ, क्या बोलते हैं, लिस्टिंग होता है। अब तो निफ्टी में अलग अलग तरीके भी आ गए, निफ्टी बैंक है, निफ्टी 50 है, निफ्टी आईटी है, निफ्टी स्मॉल कैप है, निफ्टी लार्ज कैप है, निफ्टी मीडियम कैप है। ये सारे सूचकांक है, इसके ऊपर हम बात नहीं करेंगे। हमको क्या बात करना है कि एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और उसका सूचकांक निफ्टी, और निफ्टी में कितने शेयर की होल्डिंग होती है, तो 50 शेयर की। उसके बाद देते हैं Bombay stock exchange, Bombay BSE, और इसकी स्थापना 1975 में हुई थी और इसके सूचकांक का नाम है सेंसेक्स। और इसमें कितना शेयर की बात करती है, 30 शेयर की बात करते हैं, 30 इंपॉर्टेंट शेयर की शेयर, मतलब तीन भारत के सबसे बड़े जो उद्योगपति है वो सेंसेक्स में अपने आप इंक्लूड होगा, उसमें इंक्लूड जरूर होगा, ठीक है। इसका भी मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। तो एनएससी, निफ्टी, बीएसई, सेंसेक्स, ठीक है। अब एक है OTCI, OCTI, over the counter exchange of India, इसकी स्थापना 1990 में हुई। इसका भी मुख्यालय कहाँ है? बॉम्बे में है। मुख्य रूप से एनएससी और बीएसई है। एनएससी फेरवानी कमेटी के संतुति पे इसकी स्थापना की गई थी। चलिए आगे बात करते हैं। भारत में मान्यता प्राप्त एक्सचेंजों की संख्या कितनी है? तेईस है, ट्वेंटी थ्री है। अब आगे जो एग्जाम का क्वेश्चन है उसको हम देख लेते हैं, और ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है तो इसलिए इसको हमने यहाँ पे ऐड किया है। क्या पूछा गया है? भारत का इन्फोसिस पहला ऐसा कंपनी है जो किसी भी विदेशी लिस्टिंग में इंक्लूड हुआ है, नैस्डैक में सूचीबद्ध होने वाली प्रथम कंपनी बनी इन्फोसिस। उन्नीस सौ निन्यानवे में आईसीआई न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध होने वाली पहली कंपनी। लेकिन भारत में अगर पहली कंपनी की बात आती है तो वो हमेशा किसका नाम आता है? इन्फोसिस की नाम आता है। याद रखिएगा, इन्फोसिस का नाम हमेशा से आता है, इन्फोसिस, ठीक है ना, जो कि नैस्डैक में क्या हुआ, लिस्टिंग हुआ। उसके बाद यहाँ पे कुछ स्टॉक एक्सचेंज है और उसके सूचकांक का नाम है, जैसे New York stock exchange, Dow Jones या Nasdaq, Tokyo exchange exchange, Nikkei. ये क्वेश्चन कई बार बना है निकी का, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। और नैस्डैक का भी क्वेश्चन कई बार बना, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज भारत का सबसे बड़ा कमोडिटी एक्सचेंज है, याद रखिएगा। और 2017 में गांधीनगर में भारत का पहला इंटरनेशनल स्टॉक एक्सचेंज खोला गया है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। मैंने कितनी बात बताई यहाँ पर? पहली बात आपको बताया कि भारत में मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज तेईस है और इन्फोसिस पहला ऐसा कंपनी है जो कि बाहर में जाकर के यानी नैस्डैक में जाकर के क्या हुआ, उसको सूचीबद्ध किया गया। उसके बाद हमने आपको क्या बताया कि जो निकी है वो टोक्यो स्टॉक एक्सचेंज का सूचकांक का नाम है, नैस्डैक जो है ना वो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज के सूचकांक का नाम है और डाउ जोन्स। उसके बाद हमने कहा कि 2017 में गांधीनगर में पहली बार भारत में पहला जो है ना इंटरनेशनल स्टॉक एक्सचेंज को खोला गया 2017 में। ये कुछ स्टैटिक पॉइंट है, स्टैटिक जीके जिसको बोलते हैं, ठीक है ना, स्टैटिक जीके। इसमें हम समझाने के लिए कोई मैप नहीं बना सकते हैं, इसमें समझाने के लिए कोई गोला नहीं खींच सकते हैं, जैसा कि हम आपको पहले करते आए हैं, ठीक है। चलिए आगे स्टैटिक में देखते हैं क्या है। स्टैटिक में आगे देखते हैं क्रिसिल, जो कि क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है कुछ, उसके बारे में जानते हैं आप, एग्जाम का क्वेश्चन पूछ देता है। तो C R I S L है credit credit rating information service of India limited, इसका मुख्यालय मुंबई में है और इसके सबसे बड़े शेयरधारक स्टैंडर्ड एंड पुअर्स है। ये भी एक तरीके का क्या है, ये भी तरीके का क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, ये भी क्रेडिट रेटिंग रेटिंग एजेंसी है, याद रखिएगा। एजेंसी कौन सा, स्टैंडर्ड एंड पुअर। और क्रिसिल भारत का, भारत का है। ये जहां भी यहाँ पे हमने बात किया सब भारत के बारे में बात किया है। तो क्रिसिल इकरा ICRA, Investment information and credit rating agency, इसका मुख्यालय कहाँ है? गुरुग्राम हरियाणा में है इसका मुख्यालय। और CARE, credit analysis and research limited, ये भी जो है ना RBI और सेबी आदि की नियामक संस्था इसकी रेटिंग को मान्यता देते हैं। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा कि RBI या सेबी कौन से रेटिंग का मान्यता देते हैं, तो केयर का मान्यता देते हैं, credit analysis and research limited. वैसे भारत में ये तीन तरीके का आपको क्रेडिट रेटिंग एजेंसी दिखेगा, क्रिसिल जो वेरी फेमस है, आईसीआरए और CARE, CRISIL credit rating information service of India limited कहलाता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं क्रेडिट रेटिंग एजेंसी से। ये थोड़ा सा स्टैटिक जीके है, यहाँ पे हम कुछ ज्यादा नहीं कर सकते हैं। आगे आगे हम लोग सेबी, सेबी का क्या, सेबी का पूरा नाम क्या है? Security and exchange board of India. इसकी स्थापना 1988 में हुई है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। गैर संवैधानिक निकाय है, मुख्यालय मुंबई है और इसका काम है शेयर मार्केट और शेयर बाजारों पे कंट्रोल करना। ये एक नियामक संस्था है, रेगुलेटरी बॉडी है, रेगुलेटरी, रेगुलेटरी इकाई है, रेगुलेटरी बॉडी है, ठीक है ना, रेगुलेटरी इकाई है, ठीक है, सेबी। उसी तरीके से इरडा भी क्या है, insurance regulatory development authority of India, ये भी एक रेगुलेटरी बॉडी है और ये किसके ऊपर ध्यान देता है, तो इंश्योरेंस कंपनीज पे, इंश्योरेंस जो कंपनीज है, इंश्योरेंस कंपनीज उसको रेगुलेट करती है, इंश्योरेंस कंपनीज को रेगुलेट करती है। तो ये भी एक रेगुलेटरी बॉडी है, रेगुलेटरी इकाई है इरडा भी और सेबी भी। ये बात आप ध्यान में अच्छे तरीके से रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब यहाँ पे हम आपके आज के क्लास को रोकते हैं, उसके बाद अगले क्लास में हम लोग टैक्स सिस्टम या बजट और इसके बारे में बात करेंगे। तो thank you, thank you very much.